सब्सक्राइब कीजिए the perfect classes channel को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello student, the perfect classes में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education G N C T of Delhi की worksheet number thirty three discuss कर रहे हैं बच्चों। class six की worksheet है, सब्जेक्ट है science. Twelfth February two thousand twenty one की worksheet है। टॉपिक है कंपोनेंट्स ऑफ फूड, भोजन के घटक। Choose the correct option in each, प्रत्येक में से आपको सही ऑप्शन चुनना है, जो सही विकल्प है उसे चुनना है। तो फर्स्ट है rickets is caused due to the deficiency of. Rickets जो है किसकी कमी से होता है? हमें ऑप्शन में दिया हुआ है proteins, vitamin D, iodine, vitamin A. तो हम सी ऑप्शन को टिक करेंगे, विटामिन डी की कमी से होता है। सेकेंड है बच्चों, वाटर is important for, पानी महत्वपूर्ण है किसके लिए? बिल्डिंग बॉन्ड्स के लिए, हड्डियों के निर्माण के लिए, स्किन के लिए, त्वचा के लिए, प्रॉपर विजन सही दृष्टि के लिए, या फिर transporting substance in the body, पदार्थों के आवागमन के लिए। तो इसका हम डी पर टिक करेंगे, ठीक है, इसका डी करेक्ट है, transporting substances in the body. Third है when the paper wrapping of food item become greasy and translucent, this means the food contains. Question number three है, जब खाना लपेटने वाला कागज़ एकदम ऑयली हो जाता है, तेल में हो जाता है, ठीक है, और पारभासी हो जाता है, तो खाने में क्या होता है? प्रोटीन, शुगर, आयरन या फैट? तो उस खाने में फैट होता है बच्चों, क्योंकि आप जो पराठा है उसे आप अगर किसी पेपर में रैप करके देखेंगे तो उस तरह से पेपर हो जाएगा, ठीक है, तो उसमें फैट होता है। अब क्वेश्चन नंबर फोर है, fresh fruits and vegetables are the important source of. ताज़े फल और सब्जियां एक महत्वपूर्ण स्रोत है किसका? प्रोटीन्स का, विटामिन्स का, कार्बोहाइड्रेट का, फैट्स का। तो इसका ऑप्शन है सी करेक्ट, किसका सोर्स है वो? विटामिन का सोर्स है। ओके, फिफ्थ है night blindness is caused due to deficiency of. रतौंधी किसकी कमी से होता है? यहाँ ऑप्शन है vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin D. तो विटामिन ए की कमी से होता है नाइट ब्लाइंडनेस, रतौंधी। सिक्स है eating lots of foods like burgers, noodles etcetera cause. Burger, noodles जैसे फास्ट फूड खाने से होता है क्या? गोइटर होता है, स्कर्वी, रिकेट्स या ओबेसिटी? तो ओबेसिटी होता है, मोटापा आ जाता है, ठीक है, तो इस पर टिक कर लेंगे हम।
ओके, अब इधर देखते हैं हम, कंप्लीट the given analogies, दी गई समानताओं को पूरा करना है। देखिए बटर का जो रिलेशन फैट से है, वेजिटेबल का वो रिलेशन किससे होता है बच्चों? वेजिटेबल्स का होता है विटामिन्स से, ठीक है, विटामिन्स लिखेंगे आप। प्रोटीन्स का जो सिमिलरिटी ग्रोथ्स के साथ दिखाई गई है, मतलब जो कनेक्शन, वो विटामिन्स का किसके साथ है? इम्यूनिटी के साथ है, इम्यूनिटी लिख देंगे। आयोडीन का गॉइटर के साथ है, आयोडीन की कमी से होता है ये रोग, तो आयरन का किससे लिख देंगे? आयरन की कमी से क्या होता है? एनीमिया होता है। मेरास्मस प्रोटीन के कमी की वजह से होता है, तो स्कर्वी विटामिन सी की कमी के कारण हो जाता है। तो ये हम लिख देंगे, ये कंप्लीट कर दिया हमने। अब यहाँ पर एक क्वेश्चन दिया हुआ है, why do children need to have more proteins? बच्चों को अधिक मात्रा में प्रोटीन क्यों लेना चाहिए? तो इसका आंसर हम लिखेंगे बच्चों, why do children need to have some more protein, इसका आंसर हम लिखेंगे children should take more protein because it strengthen the immune system, bones and muscles. बच्चों को प्रोटीन अधिक मात्रा में इसलिए लेना चाहिए क्योंकि इससे हड्डियाँ, मांसपेशियाँ व इम्यून सिस्टम मजबूत होता है। Not only this, the protein also keeps the heart and lung tissue healthy. यही नहीं केवल प्रोटीन से क्या होता है कि प्रोटीन से हृदय जो होता है, हार्ट और फेफड़े के जो टिश्यूज़ होते हैं, उसके उत्तक बोलते हैं उसे हिंदी में, वो भी उन्हें भी वो स्वस्थ रखता है। Protein is necessary for the body to function smoothly. Protein शरीर को सुचारू रूप से कार्य करने के लिए भी ज़रूरी है। It removes toxins from the body, और ये शरीर से टॉक्सिन्स को बाहर निकालता है। तो ये हमें आंसर देना था इसमें। ओके स्टूडेंट्स, तो आपकी worksheet सॉल्व हो गई है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.